जो परियुन में वस्ता के लिए लगाए जाते हैं, लोगों को रोकने के लिए लगाए जाते हैं कि इस साइड में आप नहीं जाएं और यहाँ आप रहते हैं सभी इनका मज़ा ले रहे हैं अन्हें गांदी चोख इतना ज़ाँ भणा है कि आप नोका चल सकती है और यह नोका तो नहीं है, लेकिन नोका से कम भी नहीं है और बारिस के बाद औटूँब पूरा मज़ा ले रहे हैं गांदी चोख में और ये नजारा बहुत सुंदर है शुबेर 6 बजे बारिषवी में सुपरवार के दिन आप अलनकी लोगों को बच्चों को स्कुल जाने में दुकाने खूलने में दिक्कत हो रही है लेakिन बारिष का मजा इब ले रहे हैं क्योंकी बारिष की बिनना सब कुछ सूना है और ब नोका चल रही है गांदी चोक पे अंदाज भी खूब निराला है नोका यान करने का आप देख रहे हैं कोई चपू लगाने की जुरूत नहीं अपने आप चल रही ही तो कि अच्छा खासा पानी गांदी चोक में भर जाता है अब ये नोका दूसरे के लिए छोड़ दी गई है कोई भी ले सकता है इसको लेकिन मासे वापिस आ रहे हैं क्योंकि चपल चली गई थी उनकी और आप देख रहे हैं गाए माता भी बारिस का अनन्द ले रही है बच्चे तो हर चीज का बजा लेते हैं तो बारिस का क्यों न लेंगे सुजान गट की सड़ के दरिया बन गई ही है पानी दुकानों में चला गया आप देख सकते हैं और यहां पर आप देख रहे हैं गर्मा गर्म कचोरिया बड़े बनने की तैयारिया सुरू हो चुके क्योंकि बारिस रुकने के बाद लोग दोड़ कर यहीं आएंगे पूरे गांधी चोक में पानी बढ़ा है दुकाने खुलने लगी है लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं नोगायान हो रहा है यह देगी है बचों की मस्ती बारिस के बाद में मस्ती करी जा रही है क्या बाद है सबी बच्चे बन गए हैं आप देख सकते हैं इसको कहते हैं बारिस के बाद का मज़ा है हर और मस्ती मस्ती नजर आ रहे हैं इतना मज़ा तो नदी में नहीं आता होगा क्या बात है गांधी चोक स्वीमिपूल बन गए आप देख रहे हैं वहाँ यह देखें तेरा की हो रही है गांधी चोक में क्या बात है देखें तेरा की हो रही है गांधी चोक का यह दुश्या आप देख रहे हैं वारिष के बाद की मस्ती आप देख सकते हैं पानी कितना आप देख सकते हैं गांदी चोक में अच्छी बारिष हो जाए उसके बाद में गर्मा गर्म चाय मिल जाए तो क्या खहने है आप देख रहे हैं चाय की चुष्क्या ली जा रही है और यहां पर आप देख रहे हैं कचोरी के लिए इंतजार करना पड़ रहा है कचोरिया बन रही है क्योंकि जी बारिष होती है उसके बाद में पकोड़े कचोरी समोसे खाने का मज़ा ही और होता है आप देख रहे हैं यह कचोरियां बन रही है सबको आनद नहीं आता है कुछ लोगों को प्रेसानी का सामना भी करना पड़ता है देखें मोड़साइन ने पट्रियों पर चल रही है आज गाड़ियों वाले सोच रहें कि आगे जाएं या नहीं जाएं कहीं कोई नाला खुला ना हो गाड़ी फस नहीं जाएं यह देखें आप देख रहे हैं हर कोई कत्रा रहा है बड़े वानों के लिए कोई दिकत नहीं आप देख रहे हैं लेकिन छोटी गाड़ियों के लिए परिसानी हैं और यह देखिए जब बाइक पट्री पर चलाई है तो परिसानी भी होगी है इसको निकाला जा रहा है यह काम इतना असान होता तो ट्रेनिंग पट्री पर नहीं चलती सब वहान ही चलते कि देखिए कितनी मसकत करनी पड़ रही है क्योंकि रेलवे ट्रेक पर बाइक चलाना बहुत आसान नहीं होता है और अगर चलाई है तो सोड़ा कश्ट उठाना पड़ेगा अगर बारिस के बाद में लोगों का संगर साब देख रहे हैं अगर जाता है तो अगर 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 उप्यूश्चितो नहीं आखिए तो आदाना कै पार यह देखिए 펫 गई गुत्ते कादे में बस गई है बाजी नारो फुलो है ये था सुधानगर से मारा खास कारक्रम जहां आज से इस मोसम की सबसे अच्छी बारिश हुई लगबग डेड रंटे की बारिश से पुरा सुधानगर पानी पानी हो गया पुरे मार्केट में पानी भर गया हरिजन बस्ती में लोगों को काफी प्रिशानी का सामना करना पड़ा घरों में पानी खुश गया और एक स्कुल की दसा भी हमने आपको बताई और इस करक्रम के बाद मैंने स्टेम उफखंड दिकारी दिंद्याल बाकोले जिसे बाचिक की उन्होंने निसीत्रुप से कहा कि हम हरिजन बस्ती का दोरा करेंगे जो समशे लोगों को पहली बारिश के बाद गहिए उन्हें मिजाद दिलानी का पुरा प्रियास करेंगे ऐसे इन सुधारी मैं स्टेम का टिवारी प्रेस्यों की तिवेक टिवारी के साथ आप सब का देने बाद नमस्कार